Hello students, this is doctor Shikha Gupta. Welcome to my channel Commerce Classes. आज स्टार्ट कर रहे हैं Responsibility Accounting. तो बात करते हैं Responsibility Accounting की। Responsibility Accounting है क्या? Responsibility Accounting में हम डिफरेंट एग्जीक्यूटिव्स को, डिफरेंट मैनेजर्स को, जिनके अंदर पूरा डिपार्टमेंट आता है, जो पूरे पूरे डिपार्टमेंट को हेड कर रहे हैं, पूरे पूरे डिपार्टमेंट को सुपरवाइज कर रहे हैं, पूरे पूरे डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी जिनके ऊपर है, तो Responsibility Accounting में हम हम उस एग्जीक्यूटिव की या मैनेजर की या उस हेड की जो संभाल रहा है उस डिपार्टमेंट को, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसाइड कर देते हैं। ठीक है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसाइड कर देते हैं। अब डिपार्टमेंट में कोई भी अगर गड़बड़ होती है या कोई भी कॉस्ट कम या ज़्यादा होती है तो उसके लिए जिम्मेदार कौन होगा? उसके लिए जिम्मेदार होगा वो हेड, वो मैनेजर, वो एग्जीक्यूटिव। ठीक है, तो अल्टीमेटली टॉप मैनेजमेंट किसको बोलेगा? टॉप मैनेजमेंट एग्जीक्यूटिव को बोलेगा कि आपके डिपार्टमेंट में ये कैसे हुआ। ठीक है, बाद में बाकी वो कुछ भी एक्सक्यूज दे या कुछ भी रिपोर्ट बनाए, पर मेनली टॉप मैनेजमेंट किसको बोलेगा? जिम्मेदारी किसकी होगी? एग्जीक्यूटिव्स की होगी, राइट, मैनेजर्स की होगी। एक एग्जाम्पल लेते हैं। हमारे ग्रैंडफादर ने एक फंक्शन करने की सोची घर पर। ठीक है, ग्रैंडफादर ने एक फंक्शन करने का सोचा। ग्रैंडफादर ने फादर को बोला, एक मुझे फंक्शन करना है बेटा, अब मैं तुमको टेन लाख रुपीस दे रहा हूँ, ये फंक्शन अरेंज कराओ। फादर क्योंकि सारा काम खुद नहीं कर सकते, फादर ने डिफरेंट लोगों को बोला। फादर ने मदर को बोला, अंकल को बोला, अंकल वन, अंकल टू, ठीक है, दो अंकल को बोला। मदर भी सारा काम खुद नहीं कर सकती, जैसे फादर ने मदर को बोला कैटरिंग का काम तुम संभाल लेना, अंकल वन को बोला डेकोरेशन का काम तुम संभाल लेना, और अंकल टू को बोला वेन्यू का काम तुम संभाल लेना। मदर कैटरिंग का काम सारा खुद नहीं कर सकती, मदर ने अपने बच्चों से बोला ए बी एंड सी, तीन बच्चे हैं मदर के, उनसे बोला कि ये काम पर्टिकुलर काम तुमको करना है, ए को, बी को, सी को। इसी तरह से काम उन्होंने अलॉट कर दिए। इसी तरह से क्या होगा, अंकल वन ने भी कुछ ऐसे ही किया होगा काम डिवाइड, और अंकल टू ने भी कुछ ऐसे ही किया होगा। ठीक है, अब फादर ने इनको भी बजट अलॉट किया, फादर ने मदर को, अंकल वन को, अंकल टू को भी कुछ बजट अलॉट किया। फॉर एग्जाम्पल इनको थ्री थ्री लाख मदर को दिए, टू लाख अंकल वन को दिए और फाइव लाख अंकल टू को दिए। क्या होगा, अब मान लेते हैं मदर ने भी सिमिलरली बजट अलॉट किया होगा ए को, बी को, सी को, अंकल वन ने भी ए को, बी को, सी को किया होगा अपने बच्चों को, और अंकल टू ने भी किया होगा। अब मान लेते हैं ए ने कुछ ऐसा काम किया या कुछ क्वालिटी अच्छी कर दी या कुछ भी रीजन रहा जिससे कॉस्ट ज़्यादा हो गई, जिससे जो उस ए को बजट मिला था, मान लेते हैं इसको वन लाख का बजट मिला था, इन सबको वन लाख वन लाख का मिला था।
इसका बजट कुछ ज्यादा हो गया, 1.25 हो गया, 1.25 लाख हो गया। अब क्या होगा, ए किसको आंसरेबल होगा? मदर को। ए आंसरेबल होगा मदर को, और मदर किसको आंसरेबल होगी? फादर को। और फादर किसको आंसरेबल होगा? ग्रैंडफादर को। ग्रैंडफादर ए से बात करने नहीं जाएँगे, ग्रैंडफादर ए से बात करने नहीं जाएँगे कि बजट ऊपर नीचे क्यों हुआ। ग्रैंडफादर किसको टारगेट करेंगे, किसको ब्लेम करेंगे? ग्रैंडफादर ब्लेम करेंगे फादर को कि तुमने ऐसा कैसे करने दिया या तुम्हारे अंडर ये सारी चीजें चल रही थी, ऐसा कैसे हुआ। ठीक है, बात समझ में आई। टॉप मैनेजमेंट किसको ब्लेम करेगा? उस एग्जीक्यूटिव को, उस मैनेजर को, उस हेड को, उस सुपरवाइजर को जिसके अंडर ये सारा सिस्टम चल रहा है, जिसके अंडर ये सारी एक्टिविटी चल रही है। क्लियर है? अब एक कंपनी के लेवल का एग्जांपल समझते हैं। टॉप मैनेजमेंट ने, टॉप मैनेजमेंट ने क्या किया? टॉप मैनेजमेंट ने एक बजट पास किया, बजट पास किया प्रोडक्शन मैनेजर को, ठीक है। बजट पास किया material uses budget, material uses budget, ठीक है। Material uses budget top management ने प्रोडक्शन मैनेजर को पास किया। प्रोडक्शन मैनेजर ने फर्दर सुपरवाइजर को बोला, सुपरवाइजर जो एक्चुअली काम देख रहा है, सुपरवाइजर को बोला कि ये बजट आया है, अकॉर्डिंगली तुमको काम करना है, काम करवाना है वर्कर्स से। अब बहुत सारे वर्कर्स हैं, एन नंबर ऑफ वर्कर्स हैं, बहुत सारे वर्कर्स हैं, सारे वर्कर्स काम कर रहे हैं, A B C D E F G, ठीक है। ये जो सारे वर्कर्स काम करेंगे, इन केस अगर इनमें से किसी ने भी मटेरियल यूजेस बजट है ना, मतलब कितना मटेरियल यूज करना है, इनमें से किसी ने भी मटेरियल ज्यादा यूज कर लिया तो ये किसको आंसरेबल होगा? ये आंसरेबल होगा सुपरवाइजर को। और सुपरवाइजर किसको आंसरेबल होगा? सुपरवाइजर आंसरेबल होगा प्रोडक्शन मैनेजर को। और अल्टीमेटली प्रोडक्शन मैनेजर को ही जाकर टॉप मैनेजमेंट को रिपोर्ट करना है कि ऐसे ऐसे material budget, material uses budget ऊपर चला गया है, ठीक है। मटेरियल यूजेस एक्चुअल जो हुआ है, जो बजटेड था, उससे कुछ ऊपर ज्यादा यूज हुआ है मटेरियल, ठीक है। तो यहाँ पर किस पर बात आई? यहाँ पर बात आई प्रोडक्शन मैनेजर के ऊपर। कौन हुआ हेड, कौन हुआ एग्जीक्यूटिव, कौन हुआ मैनेजर मेन? प्रोडक्शन मैनेजर, ठीक है। तो Responsibility Accounting में हमारा फोकस होता है इन लोगों पर, प्रोडक्शन मैनेजर पर, वहां उस वाले केस में फादर पर, ठीक है। तो Responsibility Accounting क्या है? हमने ऐसी अकाउंटिंग की जिसमें फादर की रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसाइड कर दी, जिसमें हमने प्रोडक्शन मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसाइड कर दी कि इतनी कॉस्ट में काम होगा या इतना रेवेन्यू पर्टिकुलर मैनेजर लाकर देगा, ठीक है।
चलिए, ये Responsibility Accounting की थ्योरी है, आप नोट करना चाहें तो कर सकते हैं, एक डेफिनेशन भी है इसमें आईसीडब्ल्यूआई की। चलिए नेक्स्ट आते हैं Responsibility Centre पर। अब ये Responsibility Centre क्या है? वो डिपार्टमेंट, वो एक्टिविटी, वो सारा काम जो एक मैनेजर के या एग्जीक्यूटिव के अंदर आ रहा है, जो इसके, इसके अंदर जो भी काम हो रहा है, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे? Responsibility centre. और इस Responsibility Centre को हेड कौन कर रहा है? ये पर्टिकुलर पर्सन, सिंगल पर्सन। ये मैनेजर अब रेस्पॉन्सिबल होगा अगर इसके Responsibility Centre में कुछ भी ऊपर नीचे होता है, कॉस्ट कम या ज़्यादा होती है, रेवेन्यू कम या ज़्यादा होता है, तो कौन जिम्मेदार होगा? ये मैनेजर जिम्मेदार होगा, राइट। अब बात करते हैं Responsibility Centre कितने टाइप के होते हैं। Responsibility Centre 4 टाइप के होते हैं मेनली, कुछ कुछ बुक्स में आपको 3 टाइप्स के भी मिलेंगे। Cost centre, revenue centre, profit centre, investment centre. कुछ कुछ में आपको कॉस्ट, प्रॉफिट एंड इन्वेस्टमेंट मिलेगा, वो रेवेन्यू को प्रॉफिट में कवर कर लेते हैं, इसलिए मैंने आपको चारों बताए हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं cost centre से। वो कौन सा एक्टिविटी होगी, वो ऐसा कौन सा काम होगा, वो ऐसा कौन सा डिपार्टमेंट होगा जिसको हम cost centre कहेंगे। Cost centre मीन्स जहां पर खर्चा हो रहा है, एक्सपेंसेस हो रहे हैं, ठीक है, जहां पर हमारा रेवेन्यू का कोई काम नहीं है, तो वो सेंटर कौन सा हुआ? Cost centre. और cost centre के हेड की, cost centre के एग्जीक्यूटिव की, उसके जो मैनेजर है उसकी जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट की होगी, रेवेन्यू की नहीं, ठीक है। कुछ पॉइंट्स इनको पढ़ लेते हैं। A cost center is a segment of an organization in which all costs are accumulated and the manager of this segment is held responsible for the cost incurred. उसका मैनेजर किसके लिए जिम्मेदार होगा? कॉस्ट इनकर्ड, कितनी कॉस्ट खर्च हुई है, कितनी कॉस्ट लगी है, उसके लिए जिम्मेदार होगा, बस, ठीक है। Responsibility in a cost center is restricted to cost only. यहाँ प्रॉफिट की, इन्वेस्टमेंट की, रेवेन्यू की किसी की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। यहाँ इसका जो cost centre का हेड होगा, जो मैनेजर होगा, उसकी जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ उस सेगमेंट में या उस सेंटर में जो कॉस्ट इनकर्ड हो रही है, सिर्फ उसकी जिम्मेदारी वो कॉस्ट होगी, ठीक है। A cost center is not held directly responsible for revenue generation. Not held directly responsible for revenue generation, right? Cost center is also called expense center. Obviously expenses हो रहे हैं तो इसको हम expense center भी बोल सकते हैं। The performance of a manager of a cost center is evaluated by comparing cost incurred with the budgeted cost. Budgeted cost को actual cost से compare करके मैनेजर की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट किया जा सकता है कि मैनेजर की परफॉर्मेंस कैसी रही, ठीक रही, बेकार रही या फिर अच्छी रही, right.
It is essential to differentiate between controllable and non-controllable cost because a manager responsible for a particular cost center is responsible for controllable cost only. कोई मैनेजर के कंट्रोल के बाहर की अगर कोई कॉस्ट है तो हम उसको तो जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते उस कॉस्ट के लिए, राइट? उस कॉस्ट के लिए जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, कॉस्ट को बाइफर्केट करना है टू पार्ट्स में, कंट्रोलेबल एंड नॉन कंट्रोलेबल। और नॉन कंट्रोलेबल कॉस्ट के लिए हम मैनेजर को रेस्पॉन्सिबल नहीं ठहराएंगे, ठीक। एग्जाम्पल क्या है इसका, cost centre का एग्जाम्पल है in a manufacturing concern production department. Production department में रेवेन्यू तो नहीं होता है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में सिर्फ क्या हो रहा है, खर्चा हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है, कॉस्ट आ रही है सिर्फ, वहां कोई रेवेन्यू का काम नहीं है, वहां कोई प्रॉफिट का काम नहीं है, वहां कोई और काम नहीं है, ठीक। कंपनीज अकाउंटिंग डिपार्टमेंट, किसी कंपनी का अकाउंटिंग डिपार्टमेंट, अकाउंटिंग डिपार्टमेंट में भी कोई रेवेन्यू नहीं हो रहा, लीगल डिपार्टमेंट में भी नहीं हो रहा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में भी नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल किसके हुए, एग्जाम्पल हुए cost centre के। नेक्स्ट है revenue centre. जैसा कि आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, वो सेंटर जहां पर रेवेन्यू हो रहा है, ठीक है, सेल हो रही है, पैसा आ रहा है। The manager in revenue centre is accountable for revenue only. यहाँ पर जो मैनेजर है वो रेवेन्यू के लिए अकाउंटेबल होगा, उसके लिए ही आंसरेबल होगा, ठीक। एनी डिवीजन और यूनिट, स्पेशली द मार्केटिंग और selling division which has been delegated with the responsibility of generating revenue for the organization. Revenue center कौन सा हुआ? कोई ऐसा डिवीजन, फॉर एग्जांपल मार्केटिंग और सेलिंग डिवीजन, जिसको जिम्मेदारी दी गई है किसकी, रेवेन्यू जनरेट करने की, सेल करने की, right. The performance of a centre is evaluated on the revenue basis only. कितनी सेल की, कितना रेवेन्यू आया, इसके बेसिस पर हम पता करेंगे कि उस मैनेजर की परफॉर्मेंस कैसी रही, ठीक। एग्जाम्पल क्या है इसका? एग्जाम्पल है a departmental store, department store, sales department, marketing department, advertising department, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है profit centre. Profit centre, इसको थोड़ा सा समझना, प्रॉफिट कैसे आता है? प्रॉफिट आता है sales minus cost. Profit sales minus cost से ही तो आता है। तो इसका मतलब तो profit centre का जो मैनेजर है वो सेल्स और कॉस्ट दोनों के लिए ही आंसरेबल है, दोनों के लिए ही रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो profit centre, a profit centre is a segment of an organisation in which both cost and revenue are measured in terms of monetary units. यहाँ हम दोनों को ही मॉनेटरी यूनिट्स में काउंट करेंगे उसको, दोनों ही, दोनों को ही, सेल्स और कॉस्ट को दोनों को ही मॉनेटरी टर्म्स में मेजर करेंगे। ठीक, manager of a segment is held responsible for both cost as well as revenue. Manager इस सेगमेंट का, profit centre का, प्रॉफिट सेगमेंट का जो मैनेजर होगा वो रेस्पॉन्सिबल होगा कॉस्ट और रेवेन्यू दोनों के लिए। ठीक, the difference between revenue and cost represent profit. Revenue और कॉस्ट के बीच का डिफरेंस क्या है? प्रॉफिट है। नेक्स्ट है the manager of a profit centre is responsible for the amount of profit earned by the profit centre. कितना प्रॉफिट इसने अर्न किया इसके लिए वो रेस्पॉन्सिबल होगा। कितना प्रॉफिट अर्न किया उसके डिपार्टमेंट ने, इसके लिए मैनेजर रेस्पॉन्सिबल होगा। ठीक, the income statement of profit centre is used as a control device. इस डिपार्टमेंट का जो भी profit centre है उसका इनकम स्टेटमेंट कंट्रोल डिवाइस की तरह काम करता है। कैसे काम करता है? इनकम स्टेटमेंट से समझ में आ जाएगा कितनी सेल हुई, कितनी कॉस्ट हुई, कितना प्रॉफिट हो रहा है। तो सिर्फ ये इनकम स्टेटमेंट पढ़ के ही उसको समझ में आ जाएगा टॉप मैनेजमेंट को कि परफॉर्मेंस कैसी रही, राइट। एग्जाम्पल क्या है? एग्जाम्पल है profit centre के individual restaurant in a restaurant chain. किसी रेस्टोरेंट की चेन में कोई एक रेस्टोरेंट क्या होगा? profit centre होगा। Individual retail store in a retail chain. किसी, किसी की बहुत सारी स्टोर्स हैं तो उसमें से कोई एक इंडिविजुअल स्टोर, मतलब सारे इंडिविजुअल स्टोर्स वैसे तो profit centre ही होंगे, पर मैं एक की बात कर रही हूँ, इंडिविजुअल स्टोर्स क्या होंगे? profit centre कहलाएँगे। ठीक है, उनको जो हेड कर रहा होगा वो आंसरेबल होगा, वो रिस्पॉन्सिबल होगा कि उसके स्टोर में कितना प्रॉफिट हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, कितनी सेल हो रही है, कितनी कॉस्ट लग रही है। ठीक है, तो उसके इनकम स्टेटमेंट से टॉप मैनेजमेंट को सब क्लियर हो जाएगा कि उसके डिपार्टमेंट की या उसके स्टोर की कैसी परफॉर्मेंस है, राइट। चलिए नेक्स्ट है investment centre. Last, investment centre क्या है? Investment center is a segment of an organization where the manager is concerned not only with cost management and revenue generation but also held responsible for the investment in assets used by the center. Also held responsible for the investment. इसको ध्यान से पढ़ो। वो न केवल रेवेन्यू जनरेशन के लिए, कॉस्ट के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा, वो इन्वेस्टमेंट के लिए भी रेस्पॉन्सिबल होगा, जो वो डिपार्टमेंट, पर्टिकुलर डिपार्टमेंट या स्टोर कुछ भी समझ लो, जो वो कर रहा होगा असेट्स में, right. Here the manager is held responsible for both profit as well as assets that are under his control, right.
The manager of the, of an investment center possess more authority and responsibility than the manager of a cost center, revenue center or a profit center. Investment centre के जो मैनेजर है, जो उसका हेड है, उसके पास सबसे ज़्यादा अथॉरिटी है और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी सबसे ज़्यादा ही होगी, है ना। अथॉरिटी ज़्यादा है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि ना केवल यहाँ वो प्रॉफिट देख रहा है, रेवेन्यू देख रहा है, कॉस्ट देख रहा है, वो इन्वेस्टमेंट भी देख रहा है। The performance of an investment centre is measured in terms of return on investment. जैसे वहां पर, अ, इनकम स्टेटमेंट देख लिया profit centre में, है ना, कॉस्ट वाले केस में cost centre में उसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस को बजट परफॉर्मेंस से कंपेयर कर लिया, revenue centre में ये चेक कर लिया कितनी सेल आ रही है। उसी तरह से investment centre में हम उसकी परफॉर्मेंस को, मैनेजर की परफॉर्मेंस को कैसे चेक करेंगे, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के थ्रू। फॉर्मूला क्या लगेगा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का? Profit of the investment centre divided by assets used in the investment centre into two into hundred, right. Examples क्या है इसके? एग्जाम्पल है इसका स्टारबक्स, नाम सुना होगा आपने, स्टारबक्स की कॉफी आती है। स्टारबक्स जो कि एक अमेरिकन कंपनी है, ग्लोबली काम कर रही है, बहुत सारी कंट्रीज में काम कर रही है। तो स्टारबक्स ने क्या किया, अपने डिफरेंट डिवीजन्स और सब्सिडरीज बना दिए जो कि खुद में ही अलग-अलग एंटिटी हो गए हैं। For example corporation Starbucks farmer support centre Colombia, Starbucks manufacturing corporation, Starbucks capital assets leasing company, ये सब अपने में ही एंटिटी हो गए हैं, ठीक है। तो स्टारबक्स कॉर्पोरेशन जो है, जो मेन कंपनी है, उसके लिए ये सब क्या है, ये जो सारी, अ, उसकी जो सब्सिडरीज हैं, जो डिविजन्स हैं, वो सब उसके लिए क्या है, इन्वेस्टमेंट डिविजन्स या investment centres, राइट। चलिए नेक्स्ट है steps involved in responsibility accounting. Responsibility accounting में स्टेप्स क्या क्या है? सबसे पहला काम हमको करना होगा Responsibility Centres बनाने का। किसी भी कंपनी में कितने Responsibility Centres बन सकते हैं उनको डिवाइड कर देना, ठीक है। तभी तो हम डिसाइड कर पाएंगे कि रिस्पॉन्सिबल कौन पर्सन होगा, किस काम के लिए होगा। तो सबसे पहला काम है Responsibility Centres डिसाइड करना और उसके लिए कोई एक हेड चुन लेना, उसके लिए कोई एक हेड, अ, बना देना जो उस पूरे सेंटर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, राइट। नेक्स्ट है डिटर्मिनेशन ऑफ टारगेट्स। उसके बाद जो काम आता है वो है टारगेट सेट करना कि किस पर्सन की, किस मैनेजर की, किस एग्जीक्यूटिव की, किस हेड की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ठीक है। तो टारगेट सेट करना दूसरा स्टेप हो गया।
नेक्स्ट है recording and appraisal of performance. Third point है रिकॉर्ड करना परफॉर्मेंस को और अप्रेज करना, अप्रेजल करना। Actual performance of each responsibility centre is recorded, record करेंगे सबसे पहला काम। फिर actual performance is compared with the goal set in the budget, फिर उसको एक्चुअल परफॉर्मेंस को बजटेड परफॉर्मेंस से सेट चेक करेंगे, कंपेयर करेंगे, ठीक है, और इवेल्युएशन करेंगे कि उस सेंटर की परफॉर्मेंस कैसी रही, right. Communication of poor performance, जो भी पुअर परफॉर्मेंस होगी किसी जिस भी डिपार्टमेंट की, जिस भी सेंटर की, उसको कम्युनिकेट किया जाएगा टॉप मैनेजमेंट को, ठीक है। और टॉप मैनेजमेंट को कम्युनिकेट करने के बाद करेक्टिव एक्शन लिया जाएगा अगर ज़रूरी है तो, ठीक है। जिसकी भी परफॉर्मेंस ठीक नहीं रही है उसके ऊपर करेक्टिव मेजर लिया जाएगा, राइट। नेक्स्ट है एडवांटेजेस ऑफ responsibility centre. सबसे पहला एडवांटेज है responsibility centre का असाइनमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या कोई ऑर्गेनाइजेशन काम कर सकती है जिसमें अगर कहीं कोई कॉस्ट कमा रही है, हम कुछ का रेस्पॉन्सिबल किसी को ठहरा रहे हैं, किसी की कॉस्ट के लिए रेस्पॉन्सिबल किसी को ठहरा रहे हैं, बड़ा ही अजीब सा सिस्टम हो जाएगा, कुछ समझ में नहीं आएगा किसी को, सब लोग एक दूसरे के ऊपर डालते रहेंगे कि नहीं नहीं ये कॉस्ट तो मेरी वजह से नहीं, दूसरे डिपार्टमेंट की वजह से ऊपर हुई है, कोई किसी को रेस्पॉन्सिबल करेगा, कोई पर्सन किसी को रेस्पॉन्सिबल करेगा, ये ठीक नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है Responsibility Accounting में वो जो हेड है, वो जो मैनेजर है, टॉप मैनेजमेंट सीधे उसको जाके बोलेगा कि तुम बताओ ऐसा क्यों हुआ, तुम्हारे अंडर ये सारा काम चल रहा था, ये ऐसा कैसे हुआ, ठीक है। तो असाइनमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है Responsibility Accounting में, किसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये एकदम क्लियर हो जाता है, ठीक है, फिर अकॉर्डिंगली काम करेगा। इंप्रूवमेंट इन परफॉर्मेंस, जब असाइनमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गया, उस पर्सन को पता है कि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, तो वो क्या करेगा, अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने की कोशिश करेगा, ठीक है, क्योंकि वो टाल नहीं सकता अब, अब वो किसी और को रेस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकता किसी भी चीज़ के लिए, उसके अंडर जो काम हो रहा है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ वो ही रेस्पॉन्सिबल है, राइट। नेक्स्ट है helpful in cost planning. Cost planning में भी हेल्पफुल होती है Responsibility Accounting. कैसे? Under this system of responsibility accounting complete complete information is collected in respect of cost and revenue. Cost की और रेवेन्यू की सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है, जिससे फ्यूचर को प्लान करने में, फ्यूचर की कॉस्ट या फ्यूचर का रेवेन्यू प्लान करने में हेल्प मिलती है, ठीक है, स्टैंडर्ड्स या बजट प्रिपरेशन में हेल्प मिलती है, राइट।
Setting up of standards and preparation of budgets. ठीक, नेक्स्ट है helpful in decision making. Decision making में भी Responsibility Accounting हेल्प करती है। कैसे करती है? टॉप मैनेजमेंट के पास सारा डेटा इकट्ठा हो जाता है, कितना रेवेन्यू है, कितना कॉस्ट है, कितना प्रॉफिट है, क्या क्या वेरिएंस आ रहे हैं, तो वो डिसाइड कर सकते हैं कौन सी एक्टिविटी में हमको ज़्यादा इन्वेस्ट करना है, कौन सी एक्टिविटी में हमको कम इन्वेस्ट करना है, किस मैनेजर पर हमको ज़्यादा फोकस करना है, किस डिपार्टमेंट पर हमको ज़्यादा फोकस करना है, किसकी परफॉर्मेंस पुअर है, किसकी परफॉर्मेंस अच्छी है, ठीक है, किसका, किसको हमें मोटिवेट करना है और अच्छा करने के लिए, किसका हमको प्रमोशन करना है। ठीक, नेक्स्ट है कॉस्ट कंट्रोल। कॉस्ट कंट्रोल में भी हेल्पफुल होती है Responsibility Accounting. कैसे हेल्पफुल होती है कॉस्ट कंट्रोल में? क्योंकि सबको पता है, सारे मैनेजर्स को, सारे एग्जीक्यूटिव्स को पता है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, तो अकॉर्डिंगली सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी मैनेजर्स, सारे Responsibility Centres के जो मैनेजर्स हैं वो क्या कोशिश करते हैं कि उनके डिपार्टमेंट की कॉस्ट बजटेड कॉस्ट से ऊपर न चली जाए। ठीक है, तो कॉस्ट कंट्रोल होती रहती है। नेक्स्ट है basis of appraisal of managers. Responsibility accounting से सारे मैनेजर्स की रिपोर्ट आती रहती है कि उनके अंडर जो भी काम हो रहा है वो कैसा हो रहा है, तो उनका अप्रेजल इजीली किया जा सकता है। ठीक है, उनकी सक्सेस या फेलियर को पता किया जा सकता है और अकॉर्डिंगली उनका ट्रांसफर, प्रमोशन या ट्रेनिंग की जा सकती है। नेक्स्ट है अवेयरनेस अमंग सुपरवाइजरी स्टाफ। तो सुपरवाइजरी जो स्टाफ है, जो सुपरवाइज कर रहा है डिपार्टमेंट को, उनमें अवेयरनेस बनी रहती है, क्योंकि उनको ही जाकर टॉप मैनेजमेंट को रिपोर्ट करना पड़ेगा, उनको ही जाकर ऊपर जवाब देना पड़ेगा कि उनके डिपार्टमेंट या उनके अंडर जो भी लोग काम कर रहे हैं वो ठीक से काम क्यों नहीं कर रहे हैं या कॉस्ट ऊपर या नीचे क्यों हो रही है। ठीक है, तो awareness among supervisory staff. Next है management by exception. Management by exception क्या कहता है? मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन कहता है कि जिस भी एरिया में, जिस भी डिपार्टमेंट में पुअर परफॉर्मेंस है उस पर फोकस करो। ठीक है, तो सेम Responsibility Accounting में होता है। Responsibility Accounting में जिस भी सेंटर की, Responsibility Centre की परफॉर्मेंस पुअर है उसी पर फोकस किया जाता है, उसी की परफॉर्मेंस को ठीक करने के लिए करेक्टिव मेजर लिए जाते हैं, राइट। नेक्स्ट है limitations of responsibility accounting. Responsibility accounting की लिमिटेशंस क्या है? Problem of classification of cost. Responsibility accounting में कॉस्ट को controllable and non controllable cost में डिवाइड करना होता है।
ठीक है। और ये बहुत बार टफ हो जाता है कॉस्ट को कंट्रोलेबल और नॉन कंट्रोलेबल कॉस्ट में डिवाइड करना, कौन सी कॉस्ट कंट्रोलेबल है और कौन सी कॉस्ट नॉन कंट्रोलेबल। नेक्स्ट है डिले इन रिपोर्टिंग। अगर डिले हो जाता है रिपोर्टिंग में तो Responsibility Accounting यूजलेस हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि टाइमली रिपोर्ट हो रही है, टाइमली टॉप मैनेजमेंट को कुछ एक्शन ले पा रहा है, तभी पूरा सिस्टम ठीक से चल पाएगा, राइट। नेक्स्ट है inter departmental conflicts. Inter departmental conflicts कैसे होते हैं Responsibility Accounting में? क्योंकि सारे डिपार्टमेंट के मैनेजर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी एकदम फिक्स होती है, तो सारे डिपार्टमेंट के मैनेजर अपनी परफॉर्मेंस को अच्छा करने में लग जाते हैं और एक दूसरे से कंपटीशन सा हो जाता है डिफरेंट सेंटर्स का, है ना। इसी वजह से उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स भी आते हैं, इसी वजह से वो कहीं ना कहीं एक दूसरे को सपोर्ट करना कम कर देते हैं। तो ये क्या हुआ, इंटर डिपार्टमेंटल कॉन्फ्लिक्ट्स, राइट। चलिए, आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching, bye bye.